सुप्रीम में आज कुछ देर पहले आपने एग्जिट कर लिया है समित।
जी हाँ, जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसे उसमें मूव आज नहीं आई है, बट ओवरऑल हमें अभी भी ये स्टॉक वीकली टाइम फ्रेम में काफ़ी अच्छा लगता है, तो कोई भी डिप ये स्टॉक में एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी और जो हमारे लक्ष्य थे 2200 और उसके बियॉन्ड के, वो अभी भी इंटैक्ट है।
ओके, तो वो टारगेट्स इंटैक्ट है अगर आप फॉलो करना चाहते हैं उस पर्टिकुलर ट्रेड को, वरना गेम के लिए समित ने एग्जिट कर लिया। तो इसके बदले आपका पोर्टफोलियो भी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। जो दूसरे ट्रेड्स है वो अभी भी बने हुए हैं, जो इंडिया मार्ट है, वेल्सपन कॉपिन में बने रहने का इरादा आपका?
जी हाँ, डेफिनेटली।
नया क्या जोड़ेंगे समित?
देखिए, कल रूपक ने ये स्टॉक ऐड किया था इंजीनियर्स इंडिया। अनफॉर्चुनेटली हमने ये हमारे क्लाइंट्स को ऑलरेडी रेकमेंड किया था और मैं भी ये रेकमेंड करने वाला था, बट सिंस उनको पहले मौका मिला उन्होंने रेकमेंड किया।
आशीष, आपकी अप्रोच क्या रहेगी? कोई खास सेक्टर आपने आइडेंटिफाई किया है क्या?
हाँ <clears throat> नहीं, देखिए ओवरऑल जो बाजार का रुख है वो मेरे ख्याल से साइडवेज है। ऊपर में निफ्टी 17,770 के आसपास से बार बार गिरावट दे रहा है, कम से कम 2 से 3 बार हो चुका है, और नीचे में निफ्टी 17,500 के आसपास सपोर्ट ले रहा है। तो ऐसे में चलते हुए स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट हो सकता है। कोई स्पेसिफिक सेक्टर नहीं है। अगर आप इस टाइम देखें तो कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जो लीड कर रहा है या जो दिखा रहा है बहुत स्ट्रांग मजबूती, तो ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, मिड कैप स्मॉल कैप में बाय के साथ ही चलेंगे, फिलहाल शॉर्ट पोजीशंस को अवॉइड करेंगे।
मंदी के ट्रेड से दूर रहा जाए, डिप्स पर खरीदारी का ही मार्केट अभी भी है तो उसी पर फोकस रहेगा। चलिए एक एक करके सबका पोर्टफोलियो आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। पहले वो तीन ट्रेड्स आपको दिखाते हैं जिसमें कल सबसे ज्यादा एक्शन देखने को मिला। एक तो रूपक का EIL था, 5% की कमाई स्टॉक ने करके दी। ये सेल साइड का ट्रेड था, 85 का टारगेट, 65 का स्टॉप लॉस था। CSB bank पर एक बाय कॉल आशीष ने दिया 244 के टारगेट के लिए, उसमें करीब इनके आधे परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स बने हैं। और supreme industries जो तेज़ी का ट्रेड था वो था टॉप परफॉर्मिंग ट्रेड समित के पोर्टफोलियो में, ये भी एक तेज़ी वाला ट्रेड था। आपकी अप्रोच समित आज के लिए?
Good morning Harshada. देखिए, बायस तो पॉजिटिव डेफिनेटली रहने वाला है। हालांकि आज सुबह से हमने थोड़ा बहुत एक प्रॉफिट बुकिंग का मोड देखा है, बट हमें लगता है it's matter of time, जो 17,700 800 के आसपास जो एक स्टडी वॉल बनी हुई है वो हम बहुत जल्दी सरपास करेंगे और 18,000 के लेवल टेस्ट करेंगे। तो हमारा बायस पॉजिटिव है और इंडिविजुअल स्टॉक्स में अभी भी हम अच्छा खासा ट्रैक्शन देख रहे हैं। हालांकि चुनिंदा स्टॉक्स में आपने थोड़ा हेवीवेट्स में एक प्रॉफिट बुकिंग देखी है, but mid cap small cap में अभी भी काफी अच्छा ट्रैक्शन है, तो उन पे ही हमारा फोकस ज्यादा रहेगा।
मिड और स्मॉल कैप्स पर ज़्यादा ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, उधर ही फोकस।